नू हिंसा के बाद हरियाना में अब क्या हैं हालात? शांती बहाल करने के लिए हरियाना सरकार ने क्या उठाए कदम? हरियाना के सियम खटर ने क्या दी जानकारी? सोमवार को हरियाना के नू में भड़की हिंसा के बाद अब बुधवार को क्या हालात हैं? इसके बारे में हरियाना के सीए मुनोहललल खटर ने खुद जानकारी दी सिएम खटर के मुताबिक राज में शांती बहाल करने के लिए हरियाना पुलिस और केंदियर सुरक्षा वलो को चपपे चपपे पर तैनात किया गया है। सभी सुरक्षावलों को उन इलाकों में तैनाद किया गया है, जहां या तो हिंसा का प्रभाव पड़ा है, या फिर हिंसा हुई है, वहीं CM खटर ने 9 घटना में अभी तक कितने लोगों की जान चली गई है, उसके आंकडों को भी साजा किया है, उनके मुताबिक 9 घटना में करने दे, चलिए सुनते हैं, मुनहर लाल खटर ने हर्याना की ताजा इस्थिती के बारे में और भी क्या-क्या कुछ कहा है, देखिए जैसे हमकों को जानकरी है कि नू की जो एक दुरुभागे पूर्ण दरदनाक जो घटना हुई, उस घटना में काफी बड़ी मात्रा मे नुकसान हुआ, और अभी तक की जानकरी में छे लोगों की मृत्यों हुई है, दो हमगाड के लोग हैं, चार सिविलियन्स हैं, और अने को घाल हुए हैं, जो नलड होस्पिटल में, मिदानता होस्पिलो गुरुगराम में, अन्य होस्पितालों में दाखिल हैं, जिनकी द पलवल में, दो गुरुगराम में, एक फृरिदाबाद में, और चौदा जो कंपनीस हैं, वो नूजिले में डिप्लाइ की गई हैं, और सब मिलकर के वहाँ एक जो शुरिंत्रकारी इस प्रकार से थे, जो दोशी लोग थे, उनको पकड़ा जा रहा है, उनके लिए सर्च अप्रेशन भी किया गया है, और जो लोग भागे हुए हैं, उनको पकड़ने कुश्च की जा रही है, अभी तक एक सो सोला लोग ये अरेस्ट हो चुके हैं, और उनको आज उनका रिमांड लिया जाएगा, ताके उनसे और जानकारी ले करके, जो भी लोग इसमें दोशी पाये जाएंगे, उनके उनको पकड़ करके, उनके खिलाफ सक्सक्त कारवाई की जाएगी, किसी को भी बक्षा नहीं जाएगा, हाँ, जो आम नागरेक हैं, उनकी सुरक्षा करना ये हमारा दाई तो है, उस सुरक्षा के लिए हमारी जो सुरक्षा अजेंसी हैं, हमारी रखें और चूंकि आपसी तनाव में भाहिचरा बिगड़ता है भाहिचरा बना करके रखने से ही अपने प्रदेश की खुशाली है तो किसी प्रगार की घटना को आगे न बढ़ने दें ऐसा मैं जंता से अपील करता हूँ